हेलो स्टूडेंट्स, तो देखें एडवांस्ड के लिए फिजिकल केमिस्ट्री के अंदर कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है ये तो आपको हर कोई बता देगा, लेकिन उन टॉपिक्स के अंदर जो माइक्रो टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है वो कौन कौन से जिनके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। तो देखिए मैंने पिछले कुछ साल के पेपर्स को एनालाइज किया, ट्रेंड को एनालाइज किया। इस साल पेपर जो है वो आईआईटी खड़गपुर बनाने वाला है। आईआईटी खड़गपुर ने 2006 में और 2014 में 2014 के अंदर पेपर बनाए थे और अब 2021 में आईआईटी खड़गपुर वापस से पेपर बनाने वाला है। तो उनके क्वेश्चन आस्किंग ट्रेंड को मैंने एनालाइज किया। तो बहुत सारे एनालिसिस के बाद, बहुत सारा टाइम इन्वेस्ट करने के बाद मैं आपके सामने लेकर आ गया हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की एक लिस्ट। इवन यहां पर सब टॉपिक्स हैं, माइक्रो टॉपिक्स की लिस्ट है जिनको आपको इस बार एडवांस के लिए फोकस करना ही करना चाहिए। ये आप स्किप करके नहीं जा सकते और मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि इनमें से कोई ना कोई टॉपिक के क्वेश्चंस, मैक्सिमम टॉपिक के क्वेश्चंस आपको जेईई एडवांस के अंदर मिलने वाले हैं। आ, इसमें मेरी कोई सेटिंग नहीं है, ठीक है, <laughs> मतलब ऐसा कुछ नहीं कि मैं कहीं से पता करके आ गया हूं। तो अगर इन टॉपिक्स के क्वेश्चंस एग्जाम में मिल जाए तो कंप्लीटली मेरा एक्सपीरियंस होगा, ना कि कोई सेटिंग हो गया ना, मेरी कोई खड़गपुर वाला सेटिंग नहीं है कि मैंने पता कर लिया कौन कौन से टॉपिक क्वेश्चन बनने वाले हैं, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि क्वेश्चन जब आएंगे तो लोग बोलेंगे कि साधु ने तो पहले वीडियो दे दिया था, तो उसका मतलब इसको पता था, पेपर आउट हो गया, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। मैंने अपने एक्सपीरियंस से इन टॉपिक्स की लिस्ट बनाई है जो मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर चैप्टर में इन टॉपिक्स के ऊपर तो आपको स्पेशली फोकस करके जाना ही चाहिए, ठीक है। तो मैं अगर सारे सब्जेक्ट की सारे तीनों पार्ट के लिए आता है, इनऑर्गेनिक की वो ऑर्गेनिक की भी, तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए मैं पार्ट्स के आपके सामने पार्ट्स के अंदर लेकर आऊंगा आपके सामने चीजें। तो ये स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फिजिकल केमिस्ट्री के और टॉपिक्स के साथ। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, लास्ट तक जरूर देखें। हर एक चैप्टर में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है ये आपको पता होना चाहिए। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं आपकी बहुत इंपॉर्टेंट दुविधा को यहाँ पे सॉल्व करने जा रहा हूं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं थर्मोकेमिस्ट्री, सॉरी थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स में क्या क्या चीज इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले आपको फोकस करना चाहिए एंट्रोपी कैलकुलेशन के ऊपर। Delta S total, delta system, delta surrounding और इसके जो एप्लीकेशंस होते हैं बहुत अच्छे से आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए। फ्री एक्सपेंशन के अंदर डेल्टा एस कैलकुलेट करना, एडियाबैटिक और आइसोथर्मल, ये तीन केसेस में आपको एंट्रोपी कैलकुलेट करना बहुत अच्छे से आना चाहिए। उसके अलावा फेज ट्रांसफॉर्मेशन का एंट्रोपी कैलकुलेशन, तो ये पूरे पार्ट को बहुत अच्छे से कवर करें। जेईई एडवांस का ये हमेशा से फेवरेट रहा है, इससे क्वेश्चन आपको मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस है। उसके बाद जो सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो जाते हैं वेरिएशन विद प्रेशर, टेम्परेचर और इक्विलिब्रियम के साथ जो रिलेशन होता है। आप लोगों ने जो एक्सप्रेशन पढ़ा है डीजी इज इक्वल्स टू क्या होता है, वीडीपी माइनस एसडीटी। इससे भी बहुत क्वेश्चंस आपके बनते हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं जिनको नॉर्मली लोग जो जिन्होंने ठीक से डीप में नहीं पढ़ा वो नहीं कर सकते, टच भी नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा इक्विलिब्रियम के साथ इसका relation delta G is equals to delta G naught plus R T L N Q, और एक delta G equal to delta H minus T delta S, इसके ग्राफ्स। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट। थर्मोडायनेमिक्स पढ़ते टाइम आपको इनके ऊपर ध्यान जरूर देना चाहिए। Third law entropy temperature graph. Third law में आपने देखा होगा जो आप एंट्रोपी और टेम्परेचर के बीच में ग्राफ बनाते हो कुछ इस तरह का, ये वाला ग्राफ, इसके एप्लीकेशन, यहां से आप कैसे delta H fusion, delta H vaporization ये निकाल सकते हो, इनके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। फर्स्ट लॉ में आइसोथर्मल रिवर्सिबल इरिवर्सिबल का comparison, adiabatic reversible irreversible comparison, final temperature का कैलकुलेशन, ये सारी चीजें। साइक्लिक प्रोसेस पर आपको बहुत फोकस करना चाहिए। इवन आपको आइसोथर्मल और एडियाबैटिक के कंपैरिजन पे फोकस करना चाहिए। फ्री एक्सपेंशन, वैसे फ्री एक्सपेंशन पूछ चुका है, बहुत कुछ बचता नहीं है, लेकिन उसके एप्लीकेशन वो आपसे पूछ सकता है। फ्री एक्सपेंशन अगर एडियाबैटिक है तो आइसोथर्मल भी होगा, आइसोथर्मल है तो वो एडियाबैटिक भी होगा। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जिन पे आपको काम करना चाहिए। थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर जब आप रिवाइज कर रहे हैं तो इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन जरूर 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 करें, क्योंकि इनसे कोई ना कोई क्वेश्चन आपके सामने जरूर आएगा। चलिए, थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड पार्ट होता है थर्मोकेमिस्ट्री। थर्मोकेमिस्ट्री की अगर मैं आपसे बात करूं तो एंथैल्पी ऑफ कंबशन, जेई ने ही सबसे पहले शुरू किया था एंथैल्पी ऑफ कंबशन को पूछना। तो एंथैल्पी ऑफ कंबशन क्या होती है, कैलोरीफिक वैल्यू, और एक अगर आपको रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के एंथैल्पीज ऑफ कंबशन पता है तो उससे आप रिएक्शन के एंथैल्पी कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। रेजोनेंस एनर्जी का कंसेप्ट आपको अच्छे से आना चाहिए। रेजोनेंस एनर्जी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत टाइम से नहीं पूछा गया, आपसे पूछ लेगा। कैलकुलेशन ऑफ रेजोनेंस एनर्जी या फिर रेजोनेंस एनर्जी का क्वेश्चंस के अंदर एप्लीकेशन। एडियाबैटिक फ्लेम टेम्परेचर, ये एक स्पेशल टॉपिक का नाम मैं देता हूं एडियाबैटिक फ्लेम टेम्परेचर। इसमें क्या होता है कि एक एडियाबैटिक कंटेनर के अंदर एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन करवाई जाती है, उससे क्या होगा, कंटेनर का टेम्परेचर बढ़ेगा, तो वो आपसे उस कंटेनर का फाइनल टेम्परेचर पूछता है। इस टॉपिक के ऊपर जरूर फोकस करें, इससे अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया, आपसे पूछ सकता है। Enthalpy of neutralisation JEE advanced का फेवरेट है और that is along with calorimetry. आपसे एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन करवाएगा, जो कंटेंट है कैलोरीमेट्री का उसका टेम्परेचर पूछ सकता है, उसकी स्पेसिफिक हीट पूछ सकता है। एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन का आपको डायरेक्ट क्वेश्चन भी मिल सकता है। तो एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा बाकी सब नॉर्मल एंथैल्पी होती है, lattice enthalpy, Hess's law obviously important है, बट हेसेस लॉ आप लोगों को बहुत अच्छे से आता है, इसलिए उसके ऊपर बहुत ज्यादा आपको फोकस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये वो टॉपिक्स है जिनके क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से कर लेने चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखें इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री अगर हम स्टार्ट करते हैं तो कंडक्टेंस एंड कंडक्टोमेट्रिक टाइट्रेशन सबसे इंपॉर्टेंट, ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और ये इतिहास गवाह है, कंडक्टेंस और कंडक्टोमेट्रिक टाइट्रेशन से एक क्वेश्चन तो एडवांस के अंदर आता ही आता है। इसलिए मोलर कंडक्टिविटी क्या होती है, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी क्या होती है, कैसा उसका वेरिएशन होता है विद कंसंट्रेशन। उसके अलावा जो आप मान लो आपने C H three C O H के साथ एन ए ओ एच की टाइट्रेशन करवाई तो कंडक्टिविटी का वेरिएशन कैसे हो रहा है, उसके ग्राफ्स पढ़ना आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। नर्न्स्ट इक्वेशन, कंसंट्रेशन सेल्स, मुझे ऐसा लगता है कि इस बार कंसंट्रेशन सेल्स से क्वेश्चन आने के चांसेस हैं, या फिर metal triple S anion half cell, जो आपके पास Ag, AgCl, Cl minus वाला जो सॉल्ट, ये जो आपके पास हाफ सेल होता है, इसको जरूर जरूर ध्यान रखें। इसके ई नॉट का एक्सप्रेशन, इसकी रिडक्शन और ऑक्सीडेशन की रिएक्शन आपके काम में आएगी। नेक्स्ट इज थर्ड प्रायोरिटी है इलेक्ट्रोलिसिस एंड फैराडेज लॉ, जहां पर आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ध्यान रखना है, इसके एप्लीकेशंस पे आपको फोकस करना है। कैथोड एनोड पर क्या प्रोडक्ट बनेगा, कितना प्रोडक्ट बनेगा। इसी के अंदर लेड स्टोरेज बैटरी जो होती है उसको भी ये यूज कर लेता है, तो इस पे आप जरूर जरूर ध्यान दें, है ना। एक अमलगमेशन, जब आप क्या करते हो, मरकरी का कैथोड बनाते हो, तब जो मेटल डिपॉजिट होता है उसका क्या बनता है, अमलगम बनता है, तो वो आपको ध्यान रखना होगा। लास्ट है significance of electrode potential values. अगर आपको तीन चार एलिमेंट्स की ई नॉट वैल्यूज पता है तो कौन एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा, कौन एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, इसके ऊपर जरूर ध्यान दें। एक सॉल्ट ब्रिज के बारे में अच्छे से पढ़ लेना, घूम फिर के कभी कभी इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं कि सॉल्ट ब्रिज क्या होता है, सॉल्ट ब्रिज क्यों रिक्वायर्ड होता है, इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। ये एक छोटी सी चीज और है जो आपको यहां पर ऐड करनी होगी। चलिए इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का हम चलते हैं केमिकल इक्विलिब्रियम में। केमिकल इक्विलिब्रियम अगर आप देखोगे तो सबसे पहला अल्फा का formula, measurement of degree of dissociation, alpha is equals to D theoretical minus D observed upon D observed into N minus one, या मॉलिक्यूलर मास की फॉर्म में आप इसे M theoretical minus M observed upon M observed into N minus one की फॉर्म में भी लिख सकते हो। यहां पर आपसे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस पूछ सकता है, यहां पर आपसे ग्राफिकल क्वेश्चन पूछ सकता है, वो आपसे alpha and D theoretical upon D observed के बीच में ग्राफ बनवा सकता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं। ली चैटलियर प्रिंसिपल का एप्लीकेशन, इसके हर तरह के एप्लीकेशन को आपको फोकस करना चाहिए। हमने जो आपको Final Shot के अंदर डीपीपीस दी उसके अंदर भी जो ग्राफिकल क्वेश्चंस उनके ऊपर आपको बहुत अच्छे से फोकस करना चाहिए। ली चैटलियर के ग्राफ वाले क्वेश्चंस बहुत कम पूछे गए हैं, जहां पर आपको रिएक्टेंट प्रोडक्ट के लिए एक इक्विलिब्रियम ग्राफ दिया हुआ होता है और फिर इस इक्विलिब्रियम ग्राफ में एकदम से ये क्या कर देता है, कुछ चेंजेस कर देता है। तो वो चेंजेस करने से क्या फर्क पड़ता है वो आपको बहुत अच्छे से देखना आना चाहिए। ठीक है, कुछ इस तरह के आपको यहां पर ग्राफ मिल सकते हैं, तो इन ग्राफ्स को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना आना चाहिए और है ना, इनसे खेलना आना चाहिए। ग्राफ मैंने ऐसे आर्बिट्रेरी बनाया ताकि जिन लोगों को पता नहीं हो आइडिया लग जाए कि इस तरह ग्राफ मिलते हैं। Next is extent of reaction, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। जब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बहुत हाई वैल्यूज को अटेन कर लेता है तो उस टाइम पर आपकी जो रिएक्शन है वो ऑलमोस्ट पूरी पूरी फॉरवर्ड डायरेक्शन में चली जाती है। तो उस केस से डील करना आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। उसके अलावा जो नॉर्मल केपी केसी कैलकुलेशन है वो तो आपको पता ही है, बट जो क्रूशियल टॉपिक्स हैं वो आपके ये टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर आपको जरूर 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 फोकस करना चाहिए। ठीक है, ली चैटलियर में सब कुछ आ गया है, variation of equilibrium constant with temperature, ये कंसेप्ट होता है, बिल्कुल बिल्कुल ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकता है, जो काइनेटिक्स से भी रिलेट करता है कि टेम्परेचर बढ़ाने पर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बढ़ सकता है, कम हो सकता है, लेकिन के एफ के बी की जो वैल्यूज हैं वो हमेशा क्या होती हैं, बढ़ती हैं। तो इन छोटे छोटे कंसेप्ट्स के ऊपर आप जरूर ध्यान दें, एडवांस्ड इनको उठा लेता है। केमिकल के बाद आता है अगला आयनिक इक्विलिब्रियम, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पहला एसिड बेस टाइट्रेशंस, जहां पर आप वीक एसिड के साथ स्ट्रॉन्ग बेस या फिर स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ वीक बेस की रिएक्शन करवाते हो, बीच बीच में बफर बनता है, सॉल्ट का हाइड्रोलिसिस होता है, वो सारे केसेस आपको बहुत अच्छे से खेलने आने चाहिए।
नेक्स्ट इज सॉल्युबिलिटी, जो आप केएसपी की बात करते हो, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन हो गया, बफर के अंदर हो गई, और एनायन ऑफ वीक एसिड या वीक बेस, जैसे एजीसीएन हो गया, तो एजीसीएन के केस में सॉल्युबिलिटी निकालना आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। बफर के केस में सॉल्युबिलिटी हो गई, और आपके पास क्या होगा, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन के केस में सॉल्युबिलिटी के कैलकुलेट करना। तो ये फेवरेट है, रिपीट होते रहते हैं, पिछले साल ये आ गया होगा, उससे पिछले साल ये, या दो तीन साल के गैप में आता है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। मेरे हिसाब से इसमें से आपको क्वेश्चन मिल सकता है। Next is buffer action and capacity, buffer कैसे काम करता है और बफर कैपेसिटी क्या होती है, ये लीस्ट आस्क्ड है इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। बाकी डाइप्रोटिक एसिड का हाइड्रोलिसिस है ना, एनायन ऑफ, क्योंकि उसने ना डाइप्रोटिक एसिड की पीएच पूछी हुई है पहले, उसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है तीन साल पहले, तो अब हाइड्रोलिसिस पूछ सकता है उसका, या फिर एम्फीप्रोटिक एनायन के लिए हाइड्रोलिसिस का फॉर्मूला जो आप सभी का आता होगा P K one plus P K two by two, इस पे आप जरूर फोकस करें। नेक्स्ट इज सेलेक्टिव प्रेसिपिटेशन, जब आपके पास एक ही सोल्यूशन में तीन चार मेटल आयन है, उनमें आपने एनायन ऐड किया, तो सबसे पहले कौन सा मेटल आयन प्रेसिपिटेट होगा ये आपको यहां से डिसाइड करना होता है, और इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, सिलेक्टिव प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। ठीक है, तो ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है फॉर आयनिक इक्विलिब्रियम। चलिए लिक्विड सॉल्यूशन की बात करें तो देखें कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज में depression of freezing point and elevation of boiling point, उसमें भी डिप्रेशन में जो आइस का सेपरेशन होता है, बहुत साल पहले जेई ने क्वेश्चन पूछा था इसके ऊपर, हो सकता है उसी में कुछ घुमाकर आपसे पूछ ले। तो जब हम एक सोल्यूशन को फ्रीज करते हैं तो कितनी आइस सेपरेट हुई, उसके तीन से चार वैरायटी के क्वेश्चन जरूर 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 करें, आपसे उन पे क्वेश्चन पूछ सकता है। रिलेटिव लोअरिंग आपको अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, इसके एप्लीकेशंस पे काम कर लेना चाहिए। आइडल नॉन आइडल सोल्यूशन जिनमें एजियोट्रॉप फॉर्म होता है, minimum boiling azeotrope, maximum boiling azeotropes, उनके जो ग्राफ्स होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, इस तरह के ग्राफ होते हैं। ठीक है, ये वाले जो ग्राफ होते हैं, मान लो इधर आपने प्रेशर लिया है, इधर मोल फ्रैक्शन लिया है, ठीक है, तो ये जो सोल्यूशन है ये पॉजिटिव डेविएशन शो कर रहा है, इसका वेपर प्रेशर मैक्सिमम है तो ये मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप बनाएगा। तो ग्राफ देखकर आइडेंटिफाई करना कि ये कौन सा है, पॉजिटिव डेविएशन शो कर रहा है, नेगेटिव डेविएशन शो कर रहा है। कंपोनेंट्स को मैं आपसे बोलूं बताओ ये मिक्सचर कौन बनाएगा, HCl plus HNO3 ये बनाएगा क्या, या मैं आपसे पूछूं कि भाई C2H5OH plus H2O ये बनाएगा क्या, तो आपको दिखना चाहिए कि ये पॉजिटिव डेविएशन शो कर रहा है, नेगेटिव, तो पॉजिटिव वाला ही क्या बनाता है आपका, इस तरह का एजियोट्रॉप फॉर्म करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, यही सेम चीज है, वेपर प्रेशर कॉम्पोजिशन ग्राफ ये वही है। और एक ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है, कैसे काम करता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, along with obviously van't Hoff factor I, वो इंक्लूड है सबके अंदर। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज बोल दिया मतलब यहां पर आपको वेंट ऑफ फैक्टर की बात तो आप कर ही रहे हो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेंट ऑफ फैक्टर को मत भूलना। उसके बाद देखें सॉलिड स्टेट, पैकिंग के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस बहुत अच्छे से कर ले। थ्योरेटिकल क्वेश्चंस का मतलब क्या है कि मान लो एफसीसी की जो लेयर्स हैं तो लेयर में क्या डिस्टेंस होगी, लेयर में जो एटम्स हैं उनका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, एक लेयर के एटम दूसरे लेयर के कितने एटम्स को टच कर रहे होंगे, A B A B type packing होती है तो क्या बनता है, एबीसी एबीसी टाइप पैकिंग होती है तो क्या बनता है, ये पूरा एनालिसिस बहुत अच्छे से आपको आना चाहिए। डिफेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ शॉटकी और फ्रेंकल नहीं, नहीं, जो आपके नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट्स हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आपके पास मेटल एक्सेस डिफेक्ट हो गया, मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट हो गया, एफ सेंटर कैसे क्रिएट होता है, एग्जांपल्स याद रखना। ZnO को हीट करने पर वो येलो कलर का हो जाता है, वो कौन से डिफेक्ट की वजह से होता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो पूछ सकते हैं, थ्योरेटिकल फॉर्म में पूछ सकता है या इसका क्वेश्चन के अंदर यूज कर सकता है। ब्रेवियस लेटिसेस जो मैंने आपको सिखाए थे, सी टोर एच एम टी वाली ट्रिक, तो उस ट्रिक पे जरूर काम करें जिसमें आपको A B C and alpha beta gamma में रिलेशन याद रखना होता है। उसके अलावा analysis of unit cells, density, packing fraction, distance between atoms, ठीक है। उसके अलावा टेट्राहेड्रल ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स निकालना, इनके ऊपर आप जरूर काम करें, इनमें से आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गैसियस स्टेट। गैसियस स्टेट में सबसे इंपॉर्टेंट होता है compressibility factor. Compressibility factor it's complete application. Compressibility factor क्या होता है, अलग अलग केसेस के अंदर कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर का इक्वेशन, हाई प्रेशर रीजन में है ना, लो प्रेशर रीजन में, ये आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। Z का ग्राफ कुछ इस तरह के, इस तरह के ग्राफ्स आपको बहुत अच्छे से पढ़ने आने चाहिए। Critical constant, critical pressure, critical temperature, critical volume, उनका एप्लीकेशन, उनका सिग्निफिकेंस। क्रिटिकल कंडीशन पर लिक्विड और वेपर दोनों के बीच की बाउंड्री खत्म हो जाती है। क्रिटिकल टेम्परेचर से नीचे वेपर बोलते हैं, उसके ऊपर गैस बोलते हैं। ये छोटे छोटे पॉइंट्स आपको बहुत क्लियरली पता होने चाहिए, आपके नोट्स के अंदर प्रेजेंट होंगे, ठीक है। डिफ्यूजन, इफ्यूजन, कनेक्टेड कंटेनर्स, इससे भी क्वेश्चंस बन रहे हैं आजकल। कनेक्टेड कंटेनर्स में ध्यान रखना, एप्लीकेशन ऑफ डाल्टन्स लॉ आएगा, जहां पर गैसेस इधर से उधर तब तक भागती रहती हैं जब तक हर कंटेनर में एक गैस का पार्शियल प्रेशर क्या नहीं हो जाता है, सेम हो जाता है। तो इन कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन जरूर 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 कर लें, इनसे आपसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। बॉयल्स टेम्परेचर क्या होता है और उसको कैसे डेराइव करते हैं, तो ये आपको क्लास में करवाया गया है। हम लोगों ने आपको Boyle's temperature A upon R B के वैल्यू अच्छे से डेराइव करवाई है, तो उसके डेरिवेशन के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं, उसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। वैंडरवाल्स इक्वेशन से बॉयल्स टेम्परेचर को डेराइव करना। नेक्स्ट है atomic structure. Atomic structure JEE का 2000, ये मान लो आप 16 से पहले फेवरेट टॉपिक था ये, 2 pi r equal to n lambda, तो इतिहास रिपीट हो सकता है। डिब्रॉय कंसेप्ट यानी डी ब्रोगली कंसेप्ट को, डी ब्रोगली वेवलेंथ को बोर्स मॉडल से रिलेट करना, 2 pi r equal to n lambda के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन जरूर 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 प्रैक्टिस करें। ये तो आपको पता ही है ऑल टाइम फेवरेट, हर साल या हर दूसरे तीसरे साल श्रोडिंगर से क्वेश्चन आता ही आता है। तो ट्रेंड बना हुआ है श्रोडिंगर इक्वेशन के ग्राफ पहचानना, ग्राफ से ऑर्बिटल पहचानना, रेडियल नोड्स निकालना, है ना, बहुत आसान से क्वेश्चन होते हैं जिनको आप कर सकते हो। तो श्रोडिंगर के ऊपर बेस्ड जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उनको जरूर करें, और एडिशनल जो हम अपने हम, हमने आपको Final Shot के अंदर मटेरियल दिया उनके बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है श्रोडिंगर के, उनको आप जरूर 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 ट्राई करें। Spectrum, hydrogen spectrum, Lyman Balmer Paschen Brackett series, ठीक है, एनर्जी लेवल्स, ऊपर नीचे आना इलेक्ट्रॉन का transition, number of lines calculate करना, उस पर जरूर फोकस करें। बोर्स फॉर्मूले में रेडियस का फॉर्मूला, रेडियस का फॉर्मूला सिर्फ ये वाला नहीं, 0.529 into N square by Z वाला, नहीं नहीं नहीं, उसके अलावा जो आपका सेकंड फॉर्मूला होता है जिसमें आपके पास H M K Z E square सब कुछ आता है, उस फॉर्मूले को आपको याद रखना होगा जो कुछ इस फॉर्म का होता है, N square H square upon four pi square M K Z E square. इसी तरह एनर्जी का भी फॉर्मूला बनता है, फोकस ऑन डेरिवेशन में साफ साफ लिख दिया है, जहां स्टार लगाया बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके डेरिवेशन पे जरूर फोकस करें। JEE Advanced आपसे सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड चीजें नहीं पूछेगा, आपसे उसके डेरिवेशन के ऊपर भी काम करवाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है सरफेस केमिस्ट्री। सरफेस केमिस्ट्री में coagulation power value, coagulation power क्या होता है, कोगुलेशन वैल्यू, इस पर ध्यान रखें। गोल्ड नंबर क्या होता है और कोलोइड को प्रोटेक्ट कैसे करते हैं। आप जानते हैं कि लायोफिलिक कोलोइड लायोफोबिक कोलोइड्स को प्रोटेक्ट करते हैं, तो वो कैसे करते हैं उसके ऊपर काम करना। कलर ऑफ कोलोइड, ठीक है, मिल्क का ट्रांसमिटेड लाइट डायरेक्शन में कलर अलग होता है, रिफ्लेक्टेड लाइट डायरेक्शन में कलर अलग होता है, वो आपको देखना होगा। गोल्ड सोल का कलर जब वो डाइल्यूट होता है, जब वो कंसंट सॉरी जब फाइन पार्टिकल्स होते हैं, जब कोर्स पार्टिकल्स होते हैं। इमल्शंस का आइडेंटिफिकेशन, ऑयल इन वाटर है या वाटर इन ऑयल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। Classification of colloids and micelle formation, micelle कब फॉर्म होता है, मिशेल फॉर्मेशन से सॉल्यूशन की कंडक्टिविटी पर या सरफेस टेंशन पे क्या फर्क पड़ता है। एंजाइम कैटालिसिस के एग्जांपल्स, आइसोथर्म्स तो आप जानते हैं इंपॉर्टेंट है। एक ये मेथड्स ऑफ कोगुलेशन और म्यूचुअल कोगुलेशन का एप्लीकेशन, एनसीईआरटी से बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं। लास्ट दो चैप्टर हमारे केमिकल काइनेटिक्स रेडियोएक्टिविटी आपस में कनेक्टेड होते हैं। तो अगर मैं आपसे केमिकल काइनेटिक्स की बात करूं तो आरएनएस इक्वेशन और इसके एप्लीकेशन हो गए, डिस्ट्रीब्यूशन कर्व जो मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व है जो आप गैसियस स्टेट में पढ़ते हो वो भी, characteristics of first order reaction, सारे कैरेक्टरिस्टिक, प्रेशर का यूज, एंगल ऑफ रोटेशन का यूज, उन सब के ऊपर अच्छे से काम करना है ना। गैसियस रिएक्शंस के अंदर प्रेशर की फॉर्म में जो हम फर्स्ट ऑर्डर रेट कांस्टेंट निकालते हैं, पता है आपको अच्छे से वो, ठीक है। पैरेलल फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन काम में आ जाती है क्योंकि ये रेडियोएक्टिविटी में भी काम में आती है, काइनेटिक्स में भी काम में आती है, फिजिक्स में भी, मॉडर्न फिजिक्स के अंदर काम में आती है, इसलिए ध्यान रखना। Rate law and experimental determination, जो आप रेट लॉ निकालते हो ना डेटा से, वो उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस हो गए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर लोग ध्यान देते हैं कि जब आपके पास रिएक्शन कुछ ऐसी है जहां पर रिएक्टेंट के साथ एक कोएफिशिएंट है, तो हम जानते हैं के ए की value two times of K reaction की इक्वल होगी। ये एक ऐसी चीज है जिसमें मैक्सिमम स्टूडेंट गलती करते हैं और JEE Advanced इसका फायदा उठाता ही उठाता है। कैटलिस्ट का इफेक्ट, कैटलिस्ट कैसे काम कर रहा है, ठीक है, कैसे वो रिएक्शन की रेट को बढ़ाता है, कम करता है, इस चीज के ऊपर इसका न्यूमेरिकल एप्लीकेशन, कैटलिस्ट के प्रेजेंस में कैसे रेट कांस्टेंट चेंज होता है, इस पर जरूर काम करना, ठीक है। लास्ट है आपका रेडियोएक्टिविटी, न्यूक्लियर फ्यूजन जो है, यहां पर न्यूमेरिकल क्वेश्चंस की जगह वो थियोरेटिकल क्वेश्चंस पे ज्यादा जाता है। न्यूक्लियर फ्यूजन हो गया या आपके पास आर्टिफिशियल रेडियोएक्टिविटी हो गई जिसमें आपको रिएक्शंस को बैलेंस करना होता है, इसके साथ वो पीरियोडिक टेबल को मिक्स कर देता है, आपको एक रिएक्शन दे देगा कि आपके पास एक पार्टिकल था, उस पर आपने अल्फा थ्रो किया, एक बीटा पार्टिकल निकला तो बताओ ये जो बी बनेगा उसका ग्रुप नंबर या पीरियड नंबर क्या होगा। इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछ सकता है। डिसइंटीग्रेशन में आप अल्फा डीके पे फोकस करें, क्योंकि जब अल्फा डीके होता है तो हीलियम निकलती है, तो हीलियम का वॉल्यूम आपसे कैलकुलेट करवा सकता है। Calculation of alpha and beta particles, carbon dating and uranium dating. जिन लोगों ने कार्बन डेटिंग पढ़ ली, यूरेनियम नहीं पढ़ी, यूरेनियम डेटिंग, डेटिंग पढ़ लो, उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आपको मिल सकता है। Stability of nucleus, N by P ratio, N by P ratio जब रिक्वायर्ड से ज्यादा होगा तो कौन सा पार्टिकल एमिट होगा, कम होगा तो कौन सा पार्टिकल एमिट होगा, ये चीज आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपके फिजिकल केमिस्ट्री कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स थे। चैप्टर्स तो सारे ही थे ऑलमोस्ट, लेकिन उनके जो इंपॉर्टेंट सब टॉपिक्स थे, माइक्रो टॉपिक्स, उनके ऊपर जिन पे आपको काम करना चाहिए, उनकी लिस्ट मैंने आपको प्रोवाइड करवाई है। आई होप आपको इस लिस्ट से बहुत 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 फायदा होगा। मैं आपसे फिर बोल रहा हूं, 2021 के लिए इन टॉपिक्स के ऊपर जरूर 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 फोकस कर लें। पढ़ना तो आपको सारा वैसे भी है, इनके ऊपर ज्यादा फोकस कर लें, उससे आपको बहुत फायदा मिलेगा, इस चीज की मैं आपको गारंटी दे सकता हूं। आई होप आपको ये एनालिसिस और ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें। अगली बार मैं आपके सामने लेकर आऊंगा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के माइक्रो टॉपिक्स जिनके ऊपर आपको फोकस करना है।